Hello friends, welcome back to my channel. मैं आज आपके लिए यहाँ पर ऐसे आइडियाज़ लेके आई हूँ जिनको आप यूज़ करके अपने घर को ऑर्गेनाइज़ करके रख सकते हो, वो भी बिल्कुल इजी तरीके से, और ना ही इसमें कोई मेहनत करनी आपको, ना ही कोई आपको खर्च करना। तो घर में पड़े पुराने सामानों से ही मैं आपको यहाँ पर organizer बनाना बताऊंगी। तो आप इनको बना के अपने घर को अच्छे से ऑर्गेनाइज़ कीजिए, घर को सुंदर बनाइए। तो चलिए हम अपने आइडियाज़ को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर देखिए एक प्लेन मेरे पास वाइट कैरी बैग है, तो मैंने यहाँ पर ये कैरी बैग प्लेन ली है। आप यहाँ पर इसको प्रिंटेड भी ले सकते हो क्योंकि ये बिल्कुल भी हमारी दिखेगी नहीं, लेकिन मेरे पास सेम कलर की थी इसके साथ की, तो मैंने यहाँ पर इसी को ही यूज़ कर लिया। और ये काफ़ी इतनी चौड़ाई थी इसकी, तो मैंने इसको डबल करके यूज़ कर रही हूँ। अगर आपकी पतली है तो आप सिंगल ही यूज़ कर लीजिए। तो मैंने यहाँ पर डबल इसको इसलिए यूज़ कर लिया ताकि हमें यहाँ पर अंदर की साइड कोई भी इंटरफेस यानी आटा बैग या कोई भी बुकरूम वगैरह ना लगाना पड़े, तो इसलिए मैं इसको इसको फोल्ड करके फिर चारों तरफ से इसको स्टिच कर लूँगी। अगर आप फोल्ड नहीं करते तो आप आटा बैग या कोई भी फॉर्म लगा के आप इसको और भी अच्छा बना सकते हो। उसके बाद मेरे पास ये देखिए इसी की सेम कलर की ये वाइट छोटी सी कैरी बैग है, जो कि बिल्कुल इसकी विथ के जो फोल्ड करने के बाद इसी की विथ के बराबर हो गई। अब उसके बाद हम इसको इस तरीके से डबल फोल्ड करेंगे और डबल फोल्ड करने के बाद जो हमारा बंद साइड है, बंद साइड से हम यहाँ पर एक सर्किल बनाएंगे। अब चाहे आप कौन सा भी नीचे की साइड लीजिए, चाहे ऊपर की साइड लीजिए, कोई भी साइड ले लीजिए, लेकिन जब हम सर्किल बनाएंगे वो बंद की साइड बनाएंगे। तो 1.5 इंच पे को छोड़ते हुए हम यहाँ पर एक सर्किल बनाएंगे और सर्किल भी बनाएंगे हम इसकी जो विड्थ रखेंगे वो 3 इंच की रखेंगे। तो अब इन दोनों पॉइंट को मिलाते हुए मैं यहाँ पर इसमें एक हाफ सर्किल बना दूंगी। अब इस हाफ सर्किल को हमें कट कर लेना है। तो मेरे यहाँ पर ये टू पॉकेट ही बनेगी। अगर आपको और लंबा बनाना चाहते हो तो आप यहाँ पर जो कैरी बैग है उसमें नीचे की तरफ जॉइंट डाल लीजिए, ताकि आपको जितना लंबा बनाना है और जितनी आपको पॉकेट रखनी है आप उसके अकॉर्डिंग रख सकते हो। तो मेरे यहाँ पर जो इसकी जो लेंथ थी वो दो पॉकेट के बराबर बन गई थी, तो मैंने यहाँ पर इसमें दो पॉकेट ही यूज़ की है। आपको जितनी पॉकेट लगानी है आप अपने अकॉर्डिंग इसमें लगा सकते हो। सेम प्रोसेस से ही हम यहाँ पर सेकेंड वाली जो पॉकेट ली है, सेकेंड वाली पॉकेट को इसके ऊपर रखेंगे और हमें इसमें भी सर्किल को कट कर लेना है। तो दो सर्किल हमने इसमें दोनों पॉकेट के कट कर लिए और ऊपर वाला पार्ट है आपका अगर लंबा ज़्यादा हो गया है तो ऊपर वाले पार्ट को कट कर दीजिए। लेकिन मेरा यहाँ पर जो पॉकेट लगाने के बाद पार्ट पूरा बराबर हो रहा था तो मैं इसी को फोल्ड कर दूंगी, ताकि मैं यहाँ पर अब जो बेल्ट ये सॉरी ये जो हैंगर है तो यहाँ पर मैं सीधा ये वाला हैंगर यूज़ कर रही हूँ। तो स्टिच करने के बाद मैं इस हैंगर को यूज़ कर सकती हूँ। और अगर आप बंद वाला हैंगर लेते हो तो आपको इस तरीके से इसके अंदर डालने के बाद या तो आप स्टिच कर लीजिए या फिर आप वल्क्रो लगाते हुए भी आप इसको लगा सकते हो। तो यहाँ पर मैं इसको पहले इस तरीके से फोल्ड करूँगी। यहाँ पर जितना ये कट है ना, कट के अकॉर्डिंग मैं इसको फोल्ड करते हुए इसको स्टिच कर दूँगी।
उसके बाद हमें यहाँ पर जो हमने पॉकेट्स बनाई थी उन पॉकेट्स को हमें इसके ऊपर अटैच कर लेना है। तो मैंने एक पॉकेट को नीचे रखा है, फिर उसी के ऊपर मैंने सेकंड पॉकेट को रखते हुए इसको सेट कर लेना है। तो एक सिलाई हम यहाँ पर बीच में लगाएंगे और जो बीच में सिलाई लगाएंगे, अगर आपका नीचे का बंद वाला पार्ट है तो आप डायरेक्ट स्टिच कर लीजिए, और अगर आपका खुला वाला पार्ट रह गया है कटिंग वाला तो आप इसको फोल्ड करते हुए इसको स्टिच कर लीजिए। उसके बाद हमें यहाँ पर इसको चारों तरफ से इसको स्टिच करते हुए दोनों पॉकेट को नीचे वाले पार्ट के साथ अटैच कर लेना है। तो मैंने यहाँ पर इसको अटैच कर लिया है। अटैच करने के बाद अब मैं यहाँ पर ये एक इस तरह की गिल्टर लेस है वो यूज़ कर रही हूँ। आप यहाँ पर इसमें कोई भी लेस यूज़ कर सकते हो या फिर आप विदाउट लेस भी इसको इसी तरीके से यूज़ कर सकते हो। तो मैं इसको यहाँ पर थोड़ी सी लेस लगाते हुए इसको थोड़ा सा डेकोरेट कर लेती हूँ ताकि हमारा ये थोड़ा सा organizer कुछ अट्रैक्टिव लगे। तो यहाँ पर देखिए मैं इस तरीके से यहाँ पर इसके चारों कॉर्नर्स में, मतलब जहाँ पर हमने सिलाई लगाई है उन्हीं सिलाई के ऊपर मैं इस लेस को लगा लूँगी। साथ साथ में मैंने यहाँ पर जो ये सर्किल है इन सर्किल पर भी हमें यहाँ पर इस लेस को लगा लेना है। अगर आप यहाँ पर ग्लू का यूज़ करते हो तो आप ग्लू से डायरेक्ट इसको लगा लीजिए, और अगर आप यहाँ पर मशीन से यूज़ करते हो तो गोल वाले हिस्से पर पहले ही आप पॉकेट को अटैच करने से पहले ही आप यहाँ पर लेस को लगा लीजिए, और अगर ग्लू लगाते हो तो आप इसमें एंड में भी यूज़ कर सकते हो। उसके बाद जब हम मैंने लेस लगाई थी तो लेस में से थोड़ा सा पार्ट मैंने खुला रखा था ताकि हैंगर हमारा इजीली इसके अंदर आ सके। तो देखिए हमारा यहाँ पर एक छोटा सा organizer बनके बिल्कुल रेडी है। अब आप इसको अपने यहाँ पर चाहो बच्चों के जो रुमाल होते हैं, सॉक्स होते हैं, जो भी होते हैं वो आप इनमें छोटे मोटे सामान इसमें डाल के रख सकते हो, या फिर आप अपने यहाँ पर कोई भी अगर आपके पास और कोई किचन में यूज़ में लेना चाहते हो वो यूज़ कर सकते हो, या फिर आप इस तरीके से अगर स्विच के पास अपने पास इसको हैंग करते हो तो अपने मोबाइल चार्जिंग के लिए भी इसको रख सकते हो। तो यहाँ पर मल्टीपर्पज़ यूज़ है, आप अपने अकॉर्डिंग इसको यूज़ कर लीजिए। उसके बाद देखिए अगर आप भी ऑनलाइन शॉपिंग करते हो तो आपके पास भी इस तरीके के प्लास्टिक बैग तो काफ़ी इकट्ठे हो जाते होंगे। तो मैंने यहाँ पर कुछ शॉपिंग की थी तो तीन पैकेट मेरे पास यहाँ पर, कुछ पैकेट्स पहले भी थे तो मैंने यहाँ पर इनको गलती से फेंक दिया था, कुछ आइडिया नहीं आया था। तो अब मुझे दिमाग में आया था कि ये देखिए नीचे से क्या अंदर से ब्लैक कलर का था, तो मैंने जब एक पाउच बनाया था तो मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा था। तो अब के बाद जब पैकेट इकट्ठे हुए थे तो मैंने इनको संभाल के रख लिए कि मैं सारे एक साथ ही बनाऊंगी। तो मेरे पास यहाँ पर देखिए तीन पैकेट बन गए थे। तो इसको इस तरीके से हमें इसको फोल्ड कर लेना है और फोल्ड करने के बाद इतना पार्ट मैं नीचे खुला रखा था ताकि जो इसका नीचे का बेस है हम इसको बना सकें। तो पहले जो ये ट्रायंगल शेप बनाया है तो मैंने इसको इस तरीके से फोल्ड कर लिया ताकि अंदर डालने में ईजी हो। उसके बाद हमें दूसरी साइड भी सेम प्रोसेस से ट्रायंगल को पहले इस तरीके से प्रेस कर लेना है और प्रेस करने के बाद इसको हमें इसके अंदर डालते हुए अपने बॉक्स को सेट कर लेना है। तो यहाँ पर जो भी कॉर्नर्स के अकॉर्डिंग आ रहा है तो इसको आप इस तरीके से सेट कर लीजिए और सेट करने के बाद देखिए हमारा एक छोटा सा बॉक्स की तरह बन के बिल्कुल रेडी है।
अब उसके बाद आप यहाँ पर इसी की साइज़ के कार्डबोर्ड को कट कर लीजिए और कार्डबोर्ड कट करने के बाद आप यहाँ पर इसके चारों साइड में इस तरीके से कार्डबोर्ड को डाल दीजिए ताकि जो हम यहाँ पर बॉक्स बना रहे हैं वो काफ़ी मजबूत बने और बहुत ही अच्छा बन जाए। तो इसकी शेप देखिए काफ़ी अच्छी बिल्कुल बॉक्स की तरह आ गई है। तो अब नीचे की साइड भी बेस में हमने यहाँ पर एक कार्डबोर्ड लगा लिया है तो बॉक्स काफ़ी मजबूत बन गया है और काफ़ी अच्छा लग रहा था। तो ब्लैक कलर का है तो बिल्कुल देखिए प्लेन काफ़ी अच्छा लग रहा था। आप चाहो तो इसके ऊपर कोई स्टिकर लेस लगाना चाहते हो, गिल्टर टैप, तो आप उससे भी डेकोरेट कर सकते हो, लेकिन मुझे प्लेन रखना था इसलिए मुझे प्लेन काफ़ी अच्छा लग रहा था। तो इस तरीके से देखिए मैंने यहाँ पर तीन बॉक्सेस बना लिए हैं। तो दो बॉक्स में मैंने कार्डबोर्ड डाल लिए हैं, एक बॉक्स में अभी तक कार्डबोर्ड नहीं डाला है क्योंकि मुझे कार्डबोर्ड इतना नहीं मिला मुझे, तो मैंने यहाँ पर इस दो में डालते हुए आपको बता रही हूँ। तो इस तरीके से देखिए आप तीनों बॉक्स को या तो अलग-अलग यूज़ में ले सकते हो, अलग-अलग जगह किचन में, वार्डरोब में या अपने ड्रेसिंग एरिया में, या फिर अगर आपको बड़ा बनाना है तो इस तरीके से मैं यहाँ पर टेप की हेल्प से इसको पहले अच्छे से पैक कर लूँगी और तीसरे वाले को भी इसके साथ पेस्ट कर दूँगी ताकि एक बड़ा सारा organizer बन के रेडी हो जाए और हमें यहाँ पर देखिए पार्टीशन भी नहीं डालना पड़ा। जब हम बड़े organizer बनाते हैं तो उसके अंदर हम यहाँ पर पार्टीशन डालते हैं। तो ये देखिए हमारा यहाँ से इसमें पार्टीशन बन के भी रेडी हो गया है और एक पूरा एक साथ हमारा बॉक्स बन के बिल्कुल रेडी है। अब आप चाहो तो नीचे की तरफ भी आप एक कार्डबोर्ड लगाते हुए इसको आप पूरा एक साथ कर सकते हो, लेकिन ये ऐसे ही बिल्कुल सेट हो रखा है तो मैंने इसको आपको सिर्फ एक आइडिया दिए कि आप तीनों को जॉइंट भी कर सकते हो। कि देखिए यहाँ पर आप इस तरीके से अपने वार्डरोब में बच्चों के कपड़े डाल के भी रख सकते हो, या फिर अगर आपको किचन में यूज़ करना है तो किचन में भी आप छोटे-मोटे जो पाउच होते हैं हमारे पास सॉस के या जो भी मसाले वगैरह के, तो जो वो भी आप इसमें डाल के रख सकते हो। तो आप अपने यूज़ में इसको कैसे भी कर सकते हो। उसके बाद मैंने यहाँ पर देखिए ये राउंड पिलो लिया है। अगर आपके पास राउंड पिलो नहीं है तो आप नॉर्मल पिलो लेके आप सिंगल पॉकेट वाला भी बना सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पर दोनों साइड बनाऊंगी। तो यहाँ पर देखिए इसमें मैंने इधर से 5.5 इंच और दूसरी साइड भी मुझे 5.5 इंच पे यानी बराबर रखना है। दोनों तरफ पॉकेट बना रहे हैं तो दोनों तरफ हमें मैंने मेजरमेंट लेते हुए इनको बराबर कर लिया है। तो अभी यहाँ पर इसके अंदर डोरी डाली हुई थी थोड़ा सा, तो ये इस तरीके से सलवट से हो रहे हैं। जब हम इसको सिलाई लगाएंगे तो बिल्कुल ये सेट हो जाएगा। तो अब उसके बाद हमें यहाँ पर इस पर सिलाई लगानी है। तो आपको सिलाई लगाने के लिए आपको दो साइड में सिलाई लगानी है और उसके बाद आपको जितनी इसके अंदर पॉकेट बनानी है, देखिए उसका जो स्पेस है काफ़ी है, तो आपको जितनी पॉकेट छोटी या बड़ी बनानी है उसके अकॉर्डिंग आप इसको बना लीजिए। तो मैं यहाँ पर आपको लाइन ड्रॉ दिख रही होगी, मैं उसी लाइन पे यहाँ पर इसको स्टिच कर लूँगी।
उसके बाद जहाँ पे आपको लाइन दिखाई थी उसके अकॉर्डिंग मैंने यहाँ पर इसको स्टिच कर लिया है। तो देखिए दो पॉकेट हमारी यहाँ, फिर से दो पॉकेट बीच में और दो पॉकेट साइड में, टोटल हमारे यहाँ पर सिक्स पॉकेट बन गई है और सिक्स ही उसी साइड बन गई है। तो टोटल हमारी यहाँ पर ट्वेल्व पॉकेट बन के रेडी हो गई है। अब आप यहाँ पर इस तरीके का हैंगर यूज़ करना चाहते हो तो आप हैंगर के अंदर डाल लीजिए और डालने के बाद आप इसको अपने अलमीरा में हैंग कर लीजिए। तो मैं आपको इसके तीन तरीके बताऊंगी कि किसको आप कहाँ यूज़ में ले सकते हो, बाकी आप अपने अकॉर्डिंग इसको यूज़ में ले सकते हो। तो मैं यहाँ पर देखिए आप इस तरीके से आप अगर अपने वार्डरोब में या कहीं पर भी वॉल पर हैंग करना चाहते हो तो इस तरीके से हैंग कर लीजिए। और उसके बाद जो भी आप सामान रखना चाहते हो, चाहे आप क्लच वाले पर्स रखिए या फिर आप ड्रेसिंग वाले सामान रखिए, जो रखना चाहते हो आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हो। उसके बाद अगर आपके किचन में या बाथरूम में इस तरीके का अगर पाइप लगा हुआ है तो आप डायरेक्ट ही बिना हैंगर के इस तरीके से आप इसको हैंग कर सकते हो। तो आप चाहो अगर वॉल पे इस तरीके का आपका हैंग लगा हुआ है तो आप यहाँ पर वॉल पे डायरेक्ट लगा लीजिए, ताकि आपको पीछे वाली पॉकेट बनाने की भी ज़रूरत नहीं है और बनाना चाहते हो तो आप पीछे भी बना सकते हो। तो आप अपने बस अकॉर्डिंग है, आपकी जैसी चॉइस होती है आप उसको वहाँ यूज़ कीजिए। मैं सिर्फ आपको आइडिया दे देती हूँ कि आप किस तरीके से अपने पिल्लो कवर को या किसी कैरी बैग को यूज़ करके इस तरीके के organizer बना सकते हो और बाकी जो organizer होते हैं वो आप अपने अकॉर्डिंग इनको यूज़ में ले लीजिए। उसके बाद यहाँ पर देखिए आप चाहो तो अपने बेड साइड में इस तरीके से रखते हुए अपने रिमोट्स, फ़ोन या उनको भी आप इसके अंदर हैंग कर सकते हो। तो देखिए मैंने आपको तीन तरीके बताए हैं। इसकी पॉकेट भी देखिए काफ़ी बन जाती है, तो एक साइड पॉकेट बनाते हुए आप अपने बेड के साइड में भी लगा सकते हो। तो मेरा जो नेक्स्ट आइडियाज़ है शर्ट के साथ है। तो इस शर्ट में मैं आपको थ्री आइडियाज़ बताऊंगी। एक शर्ट से मैंने तीन चीज़ें बनाई थी। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर अपने शर्ट को बिल्कुल स्ट्रेट कर लिया है, क्योंकि काफ़ी टाइम से रखा हुआ था तो इसकी जो प्रेस की हुई थी वो बिल्कुल ख़राब हो गई है। अब इसके बाद अब हमें इसको यहाँ से जो स्लीव की साइड से इस तरीके से इसको कट कर लेना है। और ये शर्ट का जो साइज़ है वो काफ़ी बड़ा है, तो यहाँ पर जो मेरा तीन organizer बन के इस तरीके से रेडी हो गए थे। तो आप अपने शर्ट के अकॉर्डिंग इसको बना लेना। तो मैंने यहाँ पर देखिए पहले इसको कट ऊपर से कट किया है, उसके बाद नीचे से भी हमारी थोड़ी ये गोलाई है तो मैं यहाँ से नीचे से भी इसको कट कर लूँगी। तो यहाँ पर नीचे से भी मैंने इसकी शेप को बराबर कर लिया है। बराबर करने के बाद अब इसको हम इसको पलट लेंगे, यानी हमें इसको उल्टा कर लेना है। और उल्टा करने के बाद अब हमें यहाँ पर इसके ऊपर जो मैंने आपको लाइन ड्रॉ दिखाई है उसी तरफ हमें इसको स्टिच कर लेना है। अब स्टिच करने के बाद अब हमें यहाँ पर इसको बटन खोलते हुए इसको हम सीधा कर लेंगे।
मैं यहाँ पर इसको हमारा जो ये organizer है बन के रेडी हो गया है। तो आप इसको अगर थोड़ा सा इसका जो बेस है वो मोटा रखना चाहते हो तो आप इसमें कॉर्नर से इसको वापस से इसको उल्टा करते हुए आप इसके कॉर्नर्स को इस तरीके से पकड़िए और पकड़ने के बाद यहाँ पर स्टिच करते हुए आप इसका बेस बना सकते हो। लेकिन मैं इसका बेस नहीं बना रही हूँ क्योंकि जिस तरीके से मैं आपको इसका यूज़ बता रही हूँ तो उसका मुझे इसमें बेस की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पर देखिए मैंने अपने कंबल को इसके अकॉर्डिंग यहाँ पर इसको समेट के इसके अंदर डाल लिया है। देखिए हमारा यहाँ पर वेस्ट जो शर्ट था उस वेस्ट शर्ट से ही हमारा यहाँ पर कंबल कवर बन के रेडी हो गया है। आप यहाँ पर कंबल कवर की जगह अपने सूट, साड़ी या लहंगा उनको भी डाल के इसमें ऑर्गेनाइज करके रख सकते हो। तो मैंने यहाँ पर इसमें कंबल को इसलिए यूज़ किया है कि साड़ी कवर मैंने आपको बना के बता दिए थे, तो मैंने कहा अब इसमें कंबल कवर डाल लेते हैं। साथ साथ में देखिए इस तरीके से हम इसको पिल्लो में भी यूज़ में ले सकते हैं। अगर घर में कोई गेस्ट आ जाते हैं पिल्लो कम पड़ जाए तो आप इस तरीके से अपने कोई भी कंबल्स को इसके अंदर डाल के इसको दे सकते हो। तो देखिए अब जहाँ बटन वाला साइड है तो वो तो आप यहाँ पर इसको कुशन की तरह डेकोरेट करके भी रख सकते हो अपने बेड पे, सोफे पे, या फिर आप इसको इस तरीके से पिल्लो में भी यूज़ में ले सकते हो। और साथ साथ में अगर आप ट्रैवलिंग पर कहीं जा रहे हो तो इसको कंबल कवर साथ में लेके जा सकते हो, ताकि आपका जो कंबल अगर आप नहीं यूज़ करते हो तो आप कंबल को यहाँ पर आप अपने पिल्लो बनाकर भी यूज़ में ले सकते हो। तो जो मेरा नेक्स्ट इसके साथ आइडियाज़ है इसकी स्लीव्स के साथ है। तो जो इसकी स्लीव्स थी मैंने इसको कट कर लिया है और कट करने के बाद दोनों स्लीव्स को आपस में रख एक दूसरे के ऊपर रखेंगे और यहाँ पर तीनों साइड से मैं इसको बराबर कर लूँगी। एक साइड से हमारा बंद है तो हम यहाँ से उसको कट नहीं करेंगे, बाकी हम थ्री साइड से इसको बराबर कर लेंगे। बराबर करने के बाद नीचे से हम यहाँ पर एक सिलाई लगा लेंगे और नीचे से एक सिलाई लग गई है। लगने के बाद अब हमें यहाँ पर इसको इस तरीके से खोलना है और अपनी लेंथ के अकॉर्डिंग इसको एक स्टिच हमें और लगा लेनी है। तो स्टिच हो गया है। स्टिच होने के बाद अब इसको मैं पलट के सीधा कर लूँगी। अब यहाँ पर देखिए हमारा एक ही छोटा सा organizer बन के रेडी है। आप चाहो तो बीच में स्टिच कर सकते हो, लेकिन मैं इसको बीच में स्टिच नहीं कर रही ताकि मुझे कोई लंबी चीज़ इसमें डालनी हो तो वो मैं इसको वापस से खोल के भी यूज़ में ले सकूँ, और वरना आप इसको स्टिच कर सकते हो। तो मैं इसको सिर्फ इसको नॉर्मल बिल्कुल सिंपल सा स्टिच करके एक छोटा सा पॉकेट की तरह बनाया है। अब उसमें हमें बटन्स लगाना है, तो सबसे पहले मुझे जो पार्ट निकालना है इसमें से निकाल देती हूँ और बचे हुए पार्ट में से मैं इसमें से उसका हैंडल लगा लूँगी। तो यहाँ पर देखिए वो हैंडल नहीं, उसमें मुझे लॉक करने के लिए हैंडल लगाना है। तो यहाँ पर पहले अपने हॉटकेस के अकॉर्डिंग आप कोई भी प्लेट ले लीजिए और उस प्लेट के साइज़ के अकॉर्डिंग हमें यहाँ पर इसमें सर्किल बना लेना है। तो यहाँ पर मैंने इस नीचे से जो मेरा फैब्रिक है ये फोर फोल्ड है, क्योंकि दो पीस से एक पीस बनेगा, फिर दो पीस से एक पीस, यानी टोटल मेरे यहाँ से चार सर्किल बनेंगे, तब जाके हमारा यहाँ पर दो पीस बन के रेडी हो जाएगा। तो दोनों पीस बन को अलग अलग कर लेंगे। अलग अलग करने के बाद अब इस पर हम सिलाई लगाएंगे और थोड़ा थोड़ा गैप रख देंगे इसको सीधा करने के लिए। और उसके बाद अब देखिए नीचे वाला जो ये पार्ट बचा हुआ है इसमें से मैं यहाँ पर इसका जो बटन वाला जो ये पार्ट है इसी को मैं कट कर लूँगी और कट करने के बाद इतना पार्ट ले लूँगी और हम दोनों तरफ से ये थोड़ा थोड़ा फोल्ड करेंगे और इस बटन को भी निकाल लेंगे। उसके बाद हमें यहाँ पर इसको इस तरीके से रखेंगे और थोड़ा सा नीचे की तरफ हम इसको फोल्ड करते हुए इस पे ऊपर सिर्फ सिंगल वाले पार्ट पे हम इसको स्टिच कर लेंगे। देखिए हमारा यहाँ पर स्टिच हो गया है, साथ साथ में मैंने बटन्स भी लगा लिए। तो देखिए हमारा एक छोटा सा पाउच बन के बिल्कुल रेडी है। आप चाहो तो इसमें हैंडल भी लगा सकते हो, लेकिन मैं इसको सिंपल इसलिए रख रही हूँ क्योंकि हम जब नॉर्मल कहीं जाते हैं ट्रैवलिंग के लिए तो यहाँ पर देखिए इसमें अपने बड़े वाले पर्स में हम इस तरीके के पाउच रख सकते हैं। तो आप यहाँ पर चाहो तो कॉस्मेटिक का सामान डाल कर ले जाइए, या फिर अगर आपको अपने सैनिटरी पैड रखना चाहो तो आप वो भी इसमें डाल के रख सकते हो। और उसके बाद देखिए मैंने यहाँ पर इस राउंड वाले पार्ट को भी स्टिच कर लिया था। तो अब इसको हम इस तरीके से पलट के सीधा कर लेंगे और सीधा करने के बाद अब यहाँ पर जो हमने खुला रखा था उसको अंदर डालते हुए मैं इसको स्टिच कर लूँगी। तो अब ये हमारा हॉट केस में नीचे रोटी रखने के लिए रेडी हो गया है। तो मैं आपको रोटी रख के इसमें बताती, लेकिन मैं इस वीडियो सुबह सुबह बनाती हूँ तो मैंने अभी तक रोटी नहीं बनाई है, मेरा हॉट केस बिल्कुल खाली पड़ा है। तो मैं खाना दोपहर में बनाती हूँ तो इसलिए मैं आपको बता नहीं सकी। तो ये हॉट केस में आप यूज़ में ले सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.